नमस्कार, स्वागत है आप सभी का BHU पाठशाला के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं आदित्य सिंह। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम BHU BA common entrance test 2021 के EXAM PATTERN, SYLLABUS और उस एग्ज़ाम को क्रैक करने की स्ट्रेटजी क्या होगी, इस पर मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो होता है वो दो फैकल्टीज़ के लिए होता है। वो कौन-कौन से फैकल्टीज़ हैं? एक फैकल्टी ऑफ आर्ट्स है और दूसरा कौन है? Faculty of social sciences. Course कौन से दो हैं? पहला कोर्स है बीए ऑनर्स आर्ट्स है और दूसरा कोर्स कौन सा है? बीए ऑनर्स सोशल साइंसेस है। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। अब अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे कुल सीटें कितनी हैं, तो फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में नियर अबाउट 800 सीटें हैं और अगर मैं बात करूँ फैकल्टी ऑफ सोशल साइंसेज में तो यहाँ पे नियर अबाउट 600 सीटें हैं। ठीक है, ये मैं बात कर रहा हूँ फैकल्टी एट मेन कैंपस की, और एफिलिएटेड कॉलेजेस की बात मैं बाद में करूँगा। तो सबसे पहले हमारा ध्यान किस पे होना चाहिए? फैकल्टी एट मेन कैंपस पे होना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब मैं बात करता हूँ कि इस एग्ज़ाम को, अ, जो कंडक्ट कराया जाता है उसका पैटर्न क्या है। तो देखिए, अगर मैं पैटर्न की बात करूं तो देखिए सबसे पहले क्या है, एग्ज़ाम मोड किस प्रकार होता है, ऑफलाइन होता है या फिर ऑनलाइन होता है, किस मोड में एग्ज़ाम होता है। तो एग्ज़ाम जो है वो दोनों होता है। अब चीज़ों के यहाँ पे क्लियरली आप समझ लीजिए। वर्ष 2020 में BHU एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा था कि ये प्रवेश परीक्षा ऑनलाइन मोड में ही कराई जाएगी, लेकिन कोविड की वजह से जो परीक्षा हुई वो दोनों मोड में कराई गई, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में कराई गई। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हुई। तो वर्ष 2021 के लिए आप दोनों मोड के लिए तैयार रहेंगे, लेकिन ज़्यादा चांसेस हैं कि परीक्षाएं ऑनलाइन मोड में ही होंगी, तो आप ऑनलाइन मोड के लिए ज़्यादा तैयार रहेंगे। अब मैं बात करता हूँ कि मीडियम ऑफ एग्ज़ाम, यानी कि जो एग्ज़ाम होगा, जो परीक्षा होगी, उसका माध्यम क्या होगा, वहाँ पे क्वेश्चंस किस माध्यम में सेट किए जाएंगे, हिंदी में सेट किए जाएंगे या फिर इंग्लिश में सेट किए जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो प्रवेश परीक्षा होती है वो द्विभाषी होती है। वहाँ पे क्वेश्चंस जो होते हैं वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में सेट किए जाते हैं। यहाँ से चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। अगर मैं बात करूँ टाइम ड्यूरेशन की, वहाँ कितने समय की प्रवेश परीक्षा होगी, कितने समय की परीक्षा हमको देनी होगी, तो वो परीक्षा कितने की होती है, 2 घंटे की होती है। टाइम भी क्लियर हो चुका है। अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन मोड, यानी क्वेश्चंस किस प्रकार पूछा जाएगा हमसे, तो क्वेश्चन जो होगा वो बहुविकल्पीय होगा। किस फॉर्म में होगा, एमसीक्यू फॉर्म में क्वेश्चंस वहाँ पे सेट किए जाते हैं। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। अगर मैं बात करूँ टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे, कुल प्रश्नों की संख्या कितनी होगी, तो कुल प्रश्नों की संख्या होगी 120 क्वेश्चंस होंगे। अब 90 प्लस 30 मैंने क्यों सेट किया है ये मैं आपको बताता हूँ। 90 क्वेश्चंस जो हैं GK GS plus maths and reasoning के होते हैं, 60 आपके जीके जीएस के होते हैं और प्लस 30 जो है 15 रीजनिंग 15 मैथ और साथ ही, अ, ये 30 90 हो गया, 60, अ, प्लस 30 90 और 30 जो होता है ये आपका लैंग्वेज सेक्शन का होता है। तो इसको मैं अभी आगे आपको डिटेल में मैं बताऊंगा। अब देखिए यहाँ पे टोटल मार्क्स कितने होते हैं इसको आप समझ लीजिए। तो ये कुल कितना मार्क्स का होता है, 360 मार्क्स का होता है। अगर आप एक क्वेश्चन सही करके आते हैं तो आपको प्लस तीन मार्क्स मिलते हैं। अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो वहाँ आपको एक नंबर काट लिए जाते हैं, यानी कि वो नेगेटिव मार्किंग हो जाती है। यहाँ तक चीज़ें I think clear हो गई होंगी। अब मैं आपको आगे बताता हूँ कि सिलेबस क्या है। देखिए, इस परीक्षा का सिलेबस आप समझ लीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पे general knowledge and current affairs से 60 क्वेश्चंस जैसा मैंने आपको बताया, ठीक उसी प्रकार। उसके बाद देखिए general mental ability and reasoning से 15 क्वेश्चंस, न्यूमेरिकल एबिलिटी से 15 क्वेश्चंस और लैंग्वेज कंप्रीहेंशन से 30 क्वेश्चंस। अब ये 30 क्वेश्चंस जो होते हैं वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में से आप कोई एक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई। अब मैं बताता हूँ general knowledge and current affairs के डिटेल सिलेबस के बारे में। तो ये जो डिटेल्ड सिलेबस है वो आपको हमारे चैनल पे उपलब्ध करा दिया जाएगा, जिसमें से कि पॉलिटी का जो सिलेबस है वो इस चैनल पे अपलोड हो चुका है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई। बाकी जो चीज़ें बचती हैं history, polity, economics, geography, general sciences, ये सभी आते हैं जीके जीएस में। तो यहाँ तक जो चीज़ें हैं वो आपको क्लियर करा दी जाएंगी इसी चैनल पे, आप चैनल के साथ बने रहिए। उसके बाद मैं बात करता हूँ करंट अफेयर्स की। करंट अफेयर्स भी हमारे इसी चैनल के माध्यम से चलाया जाता है और आप बेटर प्रिपरेशन के लिए हमारे कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्सेज़ को कैसे ज्वाइन करना है वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर पूरी जानकारी पढ़ के आप समझ के हमारे कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। फिर मैं बात करता हूँ general mental ability and reasoning की। तो ये जो है इसका भी सिलेबस जल्द ही हमारे चैनल पर आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करूँ, यह भी सिलेबस बहुत जल्द बहुत शीघ्र ही हमारे चैनल पे अपलोड होने वाला है। आप बिल्कुल इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। अब मैं बात करता हूँ लैंग्वेज कंप्रीहेंशन की। तो इसका सिलेबस हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं का सिलेबस चैनल पे अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आपका एक डाउट क्लियर करना चाहूँगा। आप इस एग्ज़ाम में हिंदी या इंग्लिश में से कोई भी भाषा आप बना सकते हैं, भाषा के क्वेश्चंस जो है वो आप वहाँ पे आंसर कर सकते हैं। क्यों, किस प्रकार, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, इस प्रवेश परीक्षा से आपके एडमिशन में कोई मतलब नहीं है। अगर आप यहाँ हिंदी करके आते हैं तब भी आप अपने प्रवेश के समय, एडमिशन के समय आप इंग्लिश विषय चुन सकते हैं, ऐसे कोई बाध्यता नहीं है। यानी कुल मिलाकर ऐसा समझ लीजिए कि प्रवेश परीक्षा के जो केवल मार्क्स हैं उससे मतलब है, प्रवेश परीक्षा में आप कौन से क्वेश्चंस करते हैं उससे कोई मतलब, कोई लेना देना नहीं है। तो इस चीज़ को आप बिल्कुल क्लियर कर लीजिएगा, कोई डाउट में नहीं रहिएगा, ठीक है। ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आप एग्ज़ाम में यहाँ इंग्लिश बनाते हैं और आप हिंदी ऑनर्स सब्जेक्ट लेके पढ़ना चाहते हैं तब भी आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यानी एग्ज़ाम यानी एंट्रेंस एग्ज़ाम के जो लैंग्वेज है उससे आपके जो आपका कोर्स में एडमिशन हो जाएगा उसमें कोई लेना देना नहीं है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। यहाँ तक चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। अब मैं बात करता हूँ आगे कि आपको क्या करना है, किस प्रकार करना है। देखिए, अगर मैं बात करूँ थोड़ी सी स्ट्रेटजी की कि आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, तो आप उसको समझ लीजिए पहले ध्यान से। स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए आपकी कि जो आप मैथ्स एंड रीजनिंग का सेक्शन है यहाँ पे आप अच्छा स्कोर करें, क्योंकि इसका एक फिक्स दायरा है, कुछ टॉपिक्स हैं वहीं से क्वेश्चंस आते हैं और क्वेश्चंस कुछ रिपीट भी होते हैं। तो 15 क्वेश्चंस में से आप 10 प्लस बना के चलिए। और जो जनरल मेंटल एबिलिटी रीजनिंग है यहाँ भी आप 10 से प्लस, यानी कि 10 क्वेश्चन से प्लस बनाकर ही चलिए। तो यानी कुल दोनों ही सेक्शंस 30 क्वेश्चंस के हैं, यहाँ पे आप 25 के आसपास रहिए। अगर लैंग्वेज सेक्शन की मैं बात करूँ तो यहाँ पे भी आप मिनिमम 25 के आसपास आप टारगेट लेकर चलिए। उसके बाद अगर मैं general knowledge and current affairs की बात करूँ तो इसको भी आप डिटेल्ड में तैयार करिए। इसकी कोई बहुत कोई लिमिटेड सिलेबस नहीं है, जितना अधिक से अधिक हो सके आप प्रैक्टिस करिए और अपने बेटर प्रिपरेशन के लिए हमारे कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ तक क्लियर हो गई हैं। और आगे अब मैं बात करता हूँ, मैंने लिखा है यहाँ पे आपके लिए the less is more. अब ये क्यों लिखा है मैंने, इसके पीछे मैं अपना एक कारण बताता हूँ आपको। देखिए, मैंने ऐसा एक्सपीरियंस किया है कि बहुत से लोग इस एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए बहुत कुछ पढ़ लेते हैं, उसके बाद भी बहुत अच्छा नहीं कर पाते हैं। ऐसा मेरे पास बहुत से उदाहरण हैं। तो देखिए, आपको ऐसा नहीं करना है। The less is more, कम जो है वही अधिक है आपके लिए। आप जो पढ़ें वो सॉलिड हो, ठोस हो, सटीक हो। बहुत ज़्यादा पढ़ने से क्या फ़ायदा, आखिर हमें अपने सिलेबस को ध्यान में रखकर ही पढ़ना है। तो ये चीज़ें आप एकदम बिल्कुल क्लियर कट अपने दिमाग में बैठा लीजिए, the less is more, इसको आप बिल्कुल नोट कर लीजिए कि यही चीज़ें होने वाली भी हैं। आप बहुत कुछ पढ़ के जाएंगे वो एग्ज़ाम में नहीं आएगा, आप वही पढ़िए जो एग्ज़ाम में आने की संभावनाएँ बनी रहती हैं, यानी आप उलूल जुलूल की चीज़ें नहीं पढ़ेंगे। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। अब मैं आगे बात करता हूँ। देखिए, अगर हम मैं बात करूं कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ हमारी क्या होनी चाहिए, तो आप उसको भी समझ लीजिए। हमारी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होनी चाहिए। देखिए, अभी तक कट ऑफ इस साल अभी एडमिशन की प्रक्रिया चल रही है तो अभी कुछ बहुत क्लियर नहीं है, लेकिन to be at the safer side, एक सुरक्षित स्थान पर रहने के लिए मैं आपसे कहूँगा कि आप अपने स्कोर को 250 प्लस मान कर चलिए, उतना आप टारगेट लेकर चलिए। अगर इतना आप टारगेट लेकर चलते हैं तो आपको कोई समस्या नहीं होगी, आपका एडमिशन तो होगा ही होगा, साथ ही साथ आपको हॉस्टल भी मिलेगा। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। अब मैं आगे बात करता हूँ। लास्ट में आप सबके लिए मेरी बेस्ट विशेज़ हैं कि आप वर्ष 2021 की बीए की प्रवेश परीक्षा में अच्छा करें, और साथ ही साथ मेरी शुभकामनाएं आप सबके साथ हैं कि आप इस प्रवेश परीक्षा में अच्छा कर महामना की बगिया काशी हिंदू विश्वविद्यालय में प्रवेश प्राप्त कर एक अच्छे भविष्य की ओर अग्रसर हों। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।